वेल आप ये तो जानते हैं कि जिन्दगी ये खेल है पर क्या आप ये बात जानते हैं कि ये खेल है कौन सा वेल ये खेल है ताश के पत्तों का जिस तरह ताश में बहुत सारे पत्ते होते हैं उसी तरह हमारी जिन्दगी में भी बहुत कुछ है जिस तरह ताश को खेलने से प ही होती कि आप पत्ते अपनी मर्जी से ले सकते हैं उसी तरह जिंदगी भी आपको यह चॉइस नहीं देती कि मम्मी तो इसकी अच्छी है वेल पापा वो वाले चलेंगे अब जो है और आपको अब आपकी जिन्दगी इनी के साथ जीनी है इनी के साथ बितानी है और कहीं न कहीं यही आपकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है क्योंकि इस पूरे लॉट में कोई एक पत्ता ऐसा जरूर है जो खराब है जो या तो आपको जोकर समझता है या उसने आपको जोकर ब जो आप जिन्दगी में हासल करना चाहते हैं अगर आप मेरी बात माने तो ये खराब पत्ता आपकी लाइफ का सबसे इंपोर्टन पत्ता है क्योंकि जिस तरह खेल में सारे अच्छे पत्ते मिलकर भी आपको आपकी जीत नहीं दिला सकते और जीतने के लिए कहीं न कहीं आपको अपना ये खराब पत्ता चलना पड़ता है उसीतरहें जिन्दगी में भी ये खराब पत्ता आपका वो potential अनलॉग करता है जो आप खुद भी नहीं जानते कि आप में है ये खराब पत्ता आपको वो बना देता है जो आपके सारे अच्छे पते मिलकर भी आपको जिन्दगी में कभी नहीं बना पाते एन ओना स्पिरिचुल प्लाटफॉर्म ये खराब पते हमारी जिन्दगी में ही इसलिए ताकि ये हमारी जिन्दगी को उस कदर बिगाड़ दें के हम मझबूर हो जाएं उसे सवारने के लिए उसे बनाने के लिए और वो कदम उठाने के लिए जिसके साथ हमारी जीत लिखी हुई होती है खरापता सिर्फ आपके पास नहीं, कहीं न कहीं हर किसी के पास है, तभी तो वो खेल है, क्योंकि जब आप अच्छे पतों के साथ जीत जाते हैं, तो उसे किस्मत कहते हैं, असली जीत तो तब है, जब आप खरापतों के साथ जीत कर दिखाते हैं So, my dear friends, and precisely my dear students, always remember, life is like a game of cards, all shuffled up. You never get the cards of your choice, but a real winner can win out of those worst cards. So, make it capable and win by winning with the bad guys. And now, share the video with your friends and write the comments in the comment box. And this is Ruchika Dugil signing off. Till we meet next. बिन दास होकर खेलिए.